Hello guys, welcome to aviation legislator. आज हम बात करने जा रहे हैं reforms in defence civil aviation announced by finance and finance minister. जो हमारा finance minister है उन्होंने कुछ अनाउंस किए हैं कि हमारा जो defence और civil aviation में कुछ REFORMS के बारे में, ठीक है, कि क्या-क्या चेंजेस है कि हमारा civil aviation में किया जाएगा ताकि उससे हमारे को कुछ बेनिफिट मिले। जो हमारा 20 लाख करोड़ का, अ, stimulus package आया है उसका जो डिटेलिंग करते हुए जो फोर्थ डे उसमें ये अनाउंसमेंट किया गया है कि क्या-क्या REFORMS है। इन चीज़ों के बारे में आज हम पढ़ने वाले हैं। तो ठीक है, welcome आप सबको एविएशन लेजिस्लेटर में। चलो शुरू करते हैं। तो इसका जो की पॉइंट्स है आज हम बात करेंगे स्पेशली civil aviation में जो जो REFORMS लाने के लिए बोला गया है, ला, लाने की बात की गई है। पहला जो हाईलाइट पॉइंट है वो है Airspace Management। जो हमारा एयर स्पेस है उसको ऐसे हम कैसे हम मैनेज करें कि उससे हम बेनिफिट पा पाए, बेनिफिट मिले हमको। दूसरा चीज़ है पीपीई मॉडल जो है, पीपीई मॉडल के थ्रू हमारे एयरपोर्ट को, एयरपोर्ट को कैसा है इम्प्रूवमेंट करे और नया एयरपोर्ट कैसे डेवलपमेंट कर पाए, उससे हमारे को क्या बेनिफिट मिलेगा। तीसरा है making India an MRO hub. ये है आज का मेन टॉपिक कि ये तीन चीज़ों के जो रिफॉर्म करने के लिए बोला गया है। चलो शुरू करते हैं। तो हमारा जो एयर स्पेस है, हमारा जो एयर स्पेस है उसको समझने के लिए हमको ये मैप को समझना पड़ेगा। अभी क्या है, ये हमारा इंडियन एयर स्पेस का मैप है कि हमको अगर एक जगह से दूसरे जगह जाना है कि ये रूट को फॉलो करना पड़ेगा। जैसे तुम्हारे को यहाँ पे नागपुर से हैदराबाद आना है या बेंगलुरु आना है तो यहाँ पे देखना एक स्ट्रेट लाइन है, इस रूट को तुम फॉलो करो कि इस रूट में तुमने एक जगह से दूसरे जगह फॉलो पहुँच जाओगे, जो कि एक स्ट्रेट रूट है। लेकिन यहाँ पे देखना, यहाँ पे रायपुर का रूट है। रायपुर से अगर तुम्हें अगर बेंगलुरु आना है तो रायपुर से लेके बेंगलुरु के बीच में, रायपुर से लेके बेंगलुरु के बीच में कोई रूट नहीं है, कोई रूट नहीं है। यहाँ से किसको आना पड़ेगा, नागपुर, नागपुर से हैदराबाद, बेंगलुरु। तो मतलब यहाँ से नागपुर, नागपुर से हैदराबाद और बेंगलुरु, एक डिफरेंट डिफरेंट रूट्स के थ्रू एक अलग तुम्हारा डेस्टिनेशन में पहुंचना पड़ेगा। मतलब ज़्यादा डिस्टेंस क्रॉस करना पड़ेगा। अगर नागपुर से डाय-, बेंगलुरु डायरेक्ट आते, ये रूट को अपनाते, ये रूट ऐसे एक रूट होता, ठीक है, तो तुम्हारे को क्या करना पड़ता, सबसे कम से कम से कम डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ता, ठीक है। तो ये जो है अभी याद रखना, अभी हम प्रीवियस में जाते हैं। Opening of restricted air, air space, हमारा जो इंडियन एयर स्पेस है, हमारा जो इंडियन एयर स्पेस है, उस इंडियन एयर स्पेस का जो है, जो sixty percent, sixty percent Indian air space जो है, उत-, हमारा civil aviation के लिए ओपन किया गया। बाकी का जो 40% एयर स्पेस जो है उसमें रेस्ट्रिक्शंस लगा गया है हमारा गवर्नमेंट के द्वारा। वो जो 60% एयर स्पेस है, उस 60% एयर स्पेस के जो है उसमें जब हमारा एयर, एयरलाइंस यूज़ कर रहे हैं तो उनको बहुत सारा प्रॉब्लम्स फेस करना पड़ रहा है। क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ रहा है कि एक जगह से जब दूसरे डेस्टिनेशन में पहुंच, पहुंचना चाहते हैं, ऐसे बहुत सारा डेस्टिनेशन है जिनके बीच में क्या ट्रैवल करने के लिए बहुत हमारे को ज़्यादा डिस्टेंस ट्रैवल करना पड़ रहा है बाई एयर। लेकिन हम एयर में क्यों ट्रैवल कर रहे हैं? एयर में इसीलिए ट्रैवल कर रहे हैं ताकि हमारा क्विकली क्या कर सके, हम क्विकली पहुंच सके। लेकिन हमारे को अभी भी INDIA में बहुत सारा रूट है, बहुत सारे रीज़न के वजह से उनमें रेस्ट्रिक्शंस लगाया गया है। वो चीज़ को कैसे कम करें, उसमें जो, उम, कुछ जो रेस्ट्रिक्शंस लगा था वो रेस्ट्रिक्शंस को हटाने की बात की गई है। किसके द्वारा? हमारा finance ministry के द्वारा। Opening of restricted air space, ये बात की गई है। जो हमारे एयर स्पेस में जो रेस्ट्रिक्ट, रेस्ट्रिक्शंस लगे हैं उनको ओपन कर दो, कि रेस्ट्रिक्शंस को हटाने की बात किया गया है फुल्ली या partially for civil and defence पर, पर्पज़ के लिए। ठीक है, हमारा जो एयर स्पेस है उसमें छूट दी गई, देने की बात किया गया। This means flying means we are flying to destinations not through the short routes but also through slightly long routes. अभी जो रेस्ट्रिक्शंस लगा हुआ है इसकी वजह से हमें क्या करना पड़ता है, हमें लॉन्ग रूट्स के थ्रू फ्लाई करना पड़ता है, जिससे हमारे को क्या पड़ता है, ज़्यादा डिस्टेंस कवर करना पड़ता है, which means we spend more time. मतलब तुमने एक जगह से एक जगह से दूसरे जगह से जाने के लिए अगर ऐसे होके एक जगह के वहाँ से फिर फ्लाई होके तुम्हारे डेस्टिनेशन में आए तो तुम्हारे को ज़्यादा डिस्टेंस फ्लाई करना पड़ा। ज़्यादा डिस्टेंस फ्लाई करना पड़ा मतलब तुमने मोर टाइम भी स्पेंड, ज़्यादा टाइम भी स्पेंड किया। ठीक है, तो तुम्हारा टाइम भी, टाइम में भी क्या हुआ, टाइम भी ज़्यादा खर्चा हुआ। तो इस चीज़ में क्या कर दी गई है, इस टाइम को कम करने के लिए, ट्रैवलिंग को टाइम को कम करने के लिए जो रेस्ट्रिक्शंस लगा था एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए, जो शॉर्टेस्ट डिस्टेंसेस है उसको ओपन करने की बात की गई है। ठीक है, इससे क्या होगा कि हमारा ट्रैवल टाइम जो है कम हो जाएगा। दूसरी बात इसमें कौन सी बड़ी बात की गई है कि हम इससे ऑप्टिमम यूटिलाइज कर पाएंगे हमारे एयर स्पेस को। कैसे एयर स्पेस को ऑप्टिमम यूज़ कर पाएंगे कि हम जैसे ज़्यादा डिस्टेंस फ्लाई करके जा रहे थे, अब अगर हम शॉर्टेस्ट रूट्स को ओपन किया जाएगा तो हमें क्या करना पड़ेगा, कम टाइम में पहुंच जाएंगे, और कम टाइम में पहुंचेंगे तो इससे फ़ायदा क्या होगा, एयरक्राफ्ट को कम फ्लाई करना पड़ेगा, मतलब एयरक्राफ्ट कम टाइम में एक जगह से दूसरे जगह पहुंचेगी, मतलब हमारे को इंजन भी कम यूज होगा। जब इंजन कम यूज होगा तो हमारा क्या होगा, फ्यूल में जो है, फ्यूल में जो है, फ्यूल का जो स्पेंडिंग है वो कम हो जाएगा। दूसरी बात, हमारा जब फ्यूल एयरक्राफ्ट कम खा यूज करेंगे बाय यूजिंग शॉर्टेस्ट रूट्स, तो फ्यूल जब कम यूज़ करेंगे तो हम फ्यूल कहाँ से ये करते हैं, इंपोर्ट करते हैं। फ्यूल जो है हम बाहर से इंपोर्ट करते हैं, तो फ्यूलिंग का जो इंपोर्टिंग का रेट है उसको भी हम क्या कर पाएंगे, कुछ मात्रा में कम कर पाएंगे। ये बोला है फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से। तो इसमें क्या-क्या फ़ायदा हुआ कि हमारा टाइम बच गया शॉर्टेस्ट रूट्स यूज़ करने से, दूसरा फ्यूल कंजप्शन कम हुआ और फ्यूलिंग का इंपोर्ट रेट भी कम हुआ। और भी फ़ायदा क्या, जब हम फ्यूल कम यूज़ करेंगे एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए और डिस्टेंस भी कम यूज़ करेंगे तो एयरक्राफ्ट्स को भी हमने ओवरऑल कम यूज़ किया, तो हमारा जो एयरक्राफ्ट्स का जो टिकट का कॉस्ट है, जो फ्लाइंग कॉस्ट है, वो भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो हमारा जो पैसेंजर्स है उनको भी क्या करना पड़ेगा, लेस प्राइस पे करना पड़ेगा for flying from one source to destination, ठीक है। दूसरा, पायलट्स को भी एक जगह से दूसरे जगह जाने के लिए ज़्यादा फ्लाइंग आवर यूज़ करना पड़ता था, मतलब फ्लाइंग आवर ज़्यादा लगता था, तो पायलट्स के ऊपर भी बर्डन कम हो जाएगा कि वो जब एक जगह से दूसरे जगह लॉन्ग रूट्स यूज़ करके जा रहे थे, जब शॉर्ट रूट्स हो जाएगा उनको भी हैंडलिंग आवर्स, जो एयरक्राफ्ट्स को हैंडलिंग आवर्स जो फ्लाई करने का जो ज़्यादा टाइम लग रहा था, तो पायलट्स को भी कम हो जाएगा। तो इससे क्या-क्या फ़ायदा हुआ कि क्विकली हम पहुँचेंगे एक जगह से दूसरे जगह, फ्यूल कंजप्शन कम होगा, फ्यूल कंजप्शन कम होगा तो फ्यूलिंग इंपोर्टिंग कम होगा, और फ्यूल हम कम कंजप्शन करेंगे तो हमारे एयरक्राफ्ट में भी फ्लाइंग का जो कॉस्ट है कम पड़ेगा, क्योंकि डिस्टेंस भी कम और फ्यूल भी कम, तो कुछ मात्रा में तो हमारा फ्लाइंग का जो प्राइस है वो भी घट सकता है। दूसरा सबसे बड़ा फ़ायदा, पायलट्स भी कम एयरक्राफ्ट को कम टाइम में उड़ा के एक जगह से दूसरे जगह ले पाएंगे। दूसरा, so optimum use of airspace will save time, so reach quickly, time is saved. Therefore now rationalization will happen, so we save travel time, fuel consumption, also pilots flying time. हम, हम लोग ट्रैवल टाइम कम कर पाएंगे, फ्यूल कंजप्शन कम कर पाएंगे और पायलट्स का फ्लाइंग टाइम भी कम हो जाएगा। और सबसे बड़ी बात जो है, अभी जब हम, हम रूट्स को ओपन करेंगे, कौन सा रूट्स की बात कर रहे हैं, ये जो शॉर्टेस्ट रूट्स की, ये हो गया सोर्स, ये हो गया डेस्टिनेशंस। जब हम लॉन्ग रूट को फॉलो करेंगे, फॉलो करने में बंद करेंगे, सब शॉर्ट रूट्स को हम जब एडॉप्ट कर लेंगे तो उस केस में हम फ्यूल कंजप्शन भी कम करेंगे, मतलब एयरक्राफ्ट क्विकली पहुंच जाएगा एक दूस-, एक जगह से दूसरे जगह, तो उसमें फ्यूल कंजप्शन भी कम होगा। जब फ्यूल कंजप्शन कम होगा, तो एनवायरनमेंट में जो इफेक्ट पड़ रहा था एयरक्राफ्ट्स की फ्यूल की वजह से, तो जो फ्यूल की वजह से जो एटमॉस्फेयर को जो एफर्ट्स पड़ रहा था, तो एटमॉस्फेयर में जो एग्जॉस्ट निकल रहा था एयरक्राफ्ट के इंजन से, उसकी इफेक्ट भी एनवायरनमेंट के ऊपर पड़ेगी। कैसे इफेक्ट पड़ेगी? फ्रेंडली इफेक्ट पड़ेगी, क्योंकि पहले जितना ज़्यादा एयरक्राफ्ट फ्लाई कर रहा था, ज़्यादा एग्जॉस्ट निकाल रहा था, तो एटमॉस्फेयर में ज़्यादा एग्जॉस्ट छोड़ रहा था, मतलब गंदा कर रहा था। अभी हमारा एटमॉस्फेयर जो है कम गंदा होगी, क्योंकि हमारे फ्यूल का जो कंजप्शन है वो कम होगा, तो इससे हमारा जो ओवरऑल जो है एनवायरनमेंट को जो है फ़ायदा मिलेगा, हमारी एनवायरनमेंट के ऊपर कोई अच्छी इफेक्ट पड़ेगी। तो इसमें सबसे एक बात की गई है कि हमारा जो 60% एयर स्पेस खुला गया है, 60% जो एयर स्पेस खुला गया है, 60% छोड़ के बाकी का एयर स्पेस में भी छूट दी जाएगी। और जो हमारा सिविल एयरक्राफ्ट से जो रेस्ट्रिक्शंस लगा हुआ है, जो यूटिलाइज नहीं कर पा रहे थे इंडियन एयर स्पेस को, अभी वो क्या कर पाएंगे, यूज कर पाएंगे और कम टाइम में पहुंच पाएंगे। जो और मैं जब बोला जो जो बेनिफिट्स है वो हो पाएगा। और ओवरऑली हमारा फ्यूल कंजप्शन कम होने से हमारा एनवायरनमेंट के ऊपर कम इफेक्ट पड़ेगा, कम फ्यूल खर्चा करने से। और सबसे बड़ी बात जो किया गया था कि ये जो रेस्ट्रिक्शंस हटाने से इंडियन एयर स्पेस के ऊपर, रूट्स के ऊपर, इससे क्या फ़ायदा होगा कि हर साल, हर साल एक हज़ार करोड़, एक हज़ार करोड़ की जो बेनिफिट हो पाएगी किसको, हमारा civil aviation को। ठीक है, फ्यूल कंजप्शन कम हो जाएगा और हमारा टाइम में भी बचत होगी और हमारा एनवायरनमेंट के ऊपर भी इम्पैक्ट कम पड़ेगा। इतना चीज़ है जो पहला पॉइंट का है। ठीक है, अब एयर स्पेस को कैसे हम ऑप्टिमम यूज़ कर पाएँ सही तरीके से। दूसरी बात जो की गई थी हमारा पीपीपी मॉडल्स के थ्रू एयरपोर्ट्स को कैसे डेवलप करना, पीपीपी मॉडल्स के थ्रू कैसे डेवलप। पीपीपी मॉडल कुछ नहीं है, हमारा जो पब्लिक सेक्टर है और प्राइवेट सेक्टर है, कुल मिला के गवर्नमेंट और प्राइवेट मिलके क्या करेंगे, हमारी वो सर्विस को डेवलप करेंगे। कौन सा, एयरपोर्ट्स को। हमारी जो एयरपोर्ट्स है, जो नया नया एयरपोर्ट्स बनाना चाह रहा है, एयरपोर्ट्स की जो क्वांटिटी बढ़ाना चाह रहे हैं, एयरपोर्ट्स को डेवलप करना हो, एयरपोर्ट की ऑपरेशन हो, एयरपोर्ट की मैनेजमेंट और मेंटेनेंस हो, उन चीज़ों को जो करना है, जो हमारा finance minister ने अनाउंस किया है कि, कि इनको हम पीपीपी मॉडल के थ्रू क्या करें, हम पीपीपी मॉडल के थ्रू हम ग्रो करें कि एयरक्राफ्ट्स को, एयरपोर्ट्स को डेवलप करें, एयरपोर्ट्स को मेंटेनेंस और मैनेजमेंट ऑपरेशन सब कुछ पीपीपी मॉडल के थ्रू करें। यहाँ पे मैं बता देना चाहता हूँ तुम लोगों को समझने के लिए कि कैसे पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर मिलके काम कर रहे हैं। और कुछ एयरपोर्ट जो है अकॉर्डिंग टू इकाओ, जो हमारा इंटरनेशनल civil aviation ऑर्गेनाइजेशन है, तुम्हें चाहिए तो लिंक भेज दूंगा मैं कि उसके अनुसार कुछ एयरक्राफ्ट्स INDIA में जो चल रहे हैं कि पीपी मॉडल के थ्रू कैसे डेवलप हुए हैं, उसमें से कुछ एयरक्राफ्ट हैं मुंबई, दिल्ली, कोचिन, हैदराबाद और बेंगलोर। तुम नाम सुन के ही जान गए होंगे कि इसमें कितना ट्रैफिक आता है और उनका कितना इनकम है, ठीक है। अभी ये तो डेवलप्ड है, ऑलरेडी डेवलप्ड है, लेकिन INDIA में बोला जा रहा है finance minister के द्वारा कि आगे आने वाली टाइम में, आने वाली टाइम में जो हमारा पीपी मॉडल के थ्रू क्या करना है कि पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर, पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर दोनों मिल, पब्लिक और प्राइवेट दोनों पार्टनरशिप करके हमारा क्या करेंगे, डेवलप करेंगे क्या, हमारा एयरपोर्ट्स को। और उसको ट्रेडिशनली प्रोवाइड कौन करेगा वो सेक्टर सर्विस को, वो हमारा पब्लिक सेक्टर प्रोवाइड करेगा वो सर्विस पब्लिक को। लेकिन डेवलप किया जाएगा, मेंटेन किया जाएगा, ऑपरेट किया जाएगा पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के द्वारा। इससे हमें एडवांटेज क्या होगा, जब हमारा पब्लिक सेक्टर और प्राइवेट सेक्टर का हम क्या मैनेजमेंट स्किल्स, ये सारी फाइनेंशियल चीज़ों को जब यूज़ करके, ये सारी प्राइवेट का जब स्किल्स को यूज़ करके पब्लिक सेक्टर जब प्राइवेट सेक्टर मिल के काम करेंगे, इससे एडवांटेज क्या होगा कि इसमें जो फंड रेज होगा, इसमें जो फंड आएगी वो उस चीज़ को डेवलप करने के लिए मिल के जो डेवलप करेंगे उसमें क्या आएगी, फंड में इंक्रीमेंट आएगी और बेटर सर्विस प्रोवाइड कर पाएंगे लोगों को, ठीक है। कुछ एयरक्राफ्ट से, ठीक है, इस जो पीपी मॉडल के थ्रू डेवलप करने से क्या होता है, जो क्वालिटी है, एफिशिएंसी है, कॉम्पिटिटिवनेस है, ये सारी चीज़ों में बहुत इफेक्टिव रहती है। दूसरा चीज़, कुछ एयरक्राफ्ट है जिनको लास्ट ईयर गवर्नमेंट ने बिडिंग किया था, ठीक है, बिडिंग के लिए बुलाया ये किया था, जो सिक्स एयरपोर्ट्स है जिनमें से लखनऊ, अहमदाबाद, जयपुर, मंगलुरु, मंगलुरु, तिरुवनंतपुरम, गुवाहाटी, ठीक है, इनकी ऑपरेशन, मैनेजमेंट और डेवलपमेंट के लिए पीपी मॉडल के थ्रू डेवलपमेंट करने के लिए, मैनेजमेंट करने के लिए बिडिंग बुलाया था। इसके बारे में ही आज बोला है हमारा फाइनेंस मिनिस्ट्री ने, जो फोर्थ डे का अनाउंसमेंट जो डिटेलिंग किया था। क्या होगा, जो एयरपोर्ट अथॉरिटी है, ऑलरेडी थ्री एयरपोर्ट्स है जिनकी बिडिंग, छः एयरपोर्ट्स है जिनकी छः में से तीन एयरपोर्ट जो है जिनकी बिडिंग के लिए बुलाया गया था ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस के लिए, जो डेवलप ऑपरेशन एंड मेंटेनेंस का जो पीपी मॉडल के थ्रू जो होगा उसमें से करंटली कितना गेन कर रहा है अभी INDIA, एयरपोर्ट अथॉरिटी के न्यूज़ के अनुसार 540 करोड़ पर ईयर। वो तीन एयरपोर्ट्स है, ऑलरेडी थ्री एयरपोर्ट्स क्या किया गया है, पीपी मॉडल के थ्रू डेवलप किया गया है, उसको मेंटेन एंड ऑपरेशन कर रहे हैं पीपी मॉडल के थ्रू, पब्लिक प्राइवेट सेक्टर दोनों मिलके। और अभी करंटली पर ईयर कितना इनकम कर रहा है? 540 करोड़ बेनिफिट हो रहा है। 540 करोड़ बेनिफिट हो रहा है। अगर इसको बढ़ा दी गई जाए तो अगर इसको छः एयरपोर्ट कर दी जाए, छः, अभी अगर अगर छः एयरपोर्ट के लिए बिडिंग बुलाया जाए फर्स्ट राउंड में, अभी फाइनेंस मिनिस्ट्री के अनुसार छः एयरपोर्ट को बुलाया जाए और छः एयरपोर्ट को डेवलप की जाए बिडिंग पीपीपी मॉडल के थ्रू, तो हम पर ईयर कितना इनकम का बेनिफिट पा सकते हैं? वन थाउजेंड करोड़ बेनिफिट पा सकते हैं। ठीक है, और इसके लिए एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ INDIA को फाइनेंस मिनिस्ट्री की तरफ से पहला डाउन पेमेंट कितना देने के लिए बोल दिया जाएगा बोला है, 2300 करोड़ की डाउन पेमेंट के लिए बोला गया, दिया जाएगा बोल के अनाउंस किया गया, किया गया। दूसरी बात, पहला राउंड में सिक्स एयरपोर्ट्स को सक्सेस होने के बाद, पीपीपी मॉडल के थ्रू सक्सेस होने के बाद, सेकेंड राउंड में और सिक्स एयरपोर्ट्स को डेवलप करने की बात की जाएगी। ठीक है, और थर्ड राउंड में और छः एयरपोर्ट्स को डेवलप करने की बात की जाएगी इसके थ्रू। पहला राउंड और सेकेंड राउंड में जो छः एयरपोर्ट और छः एयरपोर्ट, बारह एयरपोर्ट की जो पीपीपी मॉडल के थ्रू डेवलप करने की बात की जाएगी, उसमें जो इन्वेस्टमेंट आएगा कितना एक्सपेक्ट की जाती है एफएम के द्वारा कि थर्टीन थाउजेंड करोड़ इतना एक्सपेक्ट की जाती है कि इतना इन्वेस्टमेंट आ, आ सकता है। ठीक है, अभी आते हैं नेक्स्ट जो थर्ड बात, ये तो हो गया हमारा एक एयर स्पेस को कैसे यूज़ करें, ऑप्टिमम एयर स्पेस कैसे यूज़ करें, फ़ायदा उठाए, और पीपीपी मॉडल्स के थ्रू हमारी एयरपोर्ट्स को कैसे डेवलप करें। इसके अलावा हमारे पास जो लास्ट वाली बात की गई थी, सबसे लास्ट बात की गई थी, टॉपिक था वो है making India an MR hub. जितना भी एयरपोर्ट्स डेवलप कर दो, जितना भी एयर स्पेस को तुम ऑप्टिमम यूज़ करो, फ़ायदा उठा लो, लेकिन तुम्हारा जो एयरक्राफ्ट है जो फ्लाई करते हैं, जो पैसेंजर को कैरी करके फ्लाई करते हैं, उनकी जो मेंटेनेंस है, जो वो रिलायबली फ्लाई तभी कर पाएंगे जब उनकी मेंटेनेंस सही तरीके से हो, एडवांस टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हो, और लोग उसे पसंद करें कि एयरक्राफ्ट को कोई एक्सीडेंट ना आए। तो एयरक्राफ्ट को एक्सीडेंट फ्री बनाने के लिए, सेफली फ्लाई करने के लिए एयरक्राफ्ट को क्या की जाती है, मेंटेनेंस की जाती है। हर एयरक्राफ्ट कोई भी मेंटेनेंस ड्यू नहीं छोड़ी जाती है बिफोर फ्लाइट, हर एयरक्राफ्ट को मेंटेनेंस की जाती है। सॉरी, यहाँ पे स्पेलिंग मिस्टेक है, यहाँ पे रिपेयर है। तो maintenance repair and overhaul, M R O, इसका फुल फॉर्म ये। रिपेयर का मतलब कोई डैमेज हुआ है तुम्हें ठीक करना है, ओवरलिंग का मतलब एयरक्राफ्ट के बहुत सारा सिस्टम को आफ्टर फ्लाइंग सम आवर्स उस एयरक्राफ्ट को क्या करना पड़ता है, वो सिस्टम को, एयरक्राफ्ट की इंजन हो, एयरक्राफ्ट की लैंडिंग गियर हो, डिफरेंट डिफरेंट सिस्टम को डिसमेंटल किया जाता है पूरा। और डिसमेंटल करने के बाद उसमें ग्रीसिंग हो या ऑयलिंग हो, जो भी चीज़ें लगाए आज पर मैन्युफैक्चरर, वैसे पूरा क्लीन करके उसको फिर ओरिजिनली मेंटेन करके फिर फिट कर दी जाती है और टेस्ट कर दी जाती है। ये ओवरऑलिंग का मीनिंग है। तो मेंटेनेंस करना हो, रिपेयर करना हो, ओवरऑलिंग करना हो, ये INDIA में ऑलरेडी हो रहा है, मेंटेनेंस ऑलरेडी हो रहा है। लेकिन कुछ एयरक्राफ्ट से, एयरक्राफ्ट ज़्यादातर एयरक्राफ्ट से, ठीक है, ज़्यादातर जो एयरक्राफ्ट है वो क्या कर रहे हैं, जो इंडियन एयरक्राफ्ट है उनको आउट ऑफ INDIA जाना पड़ रहा है, एब्रोड जाना पड़ रहा है फॉर रिपेयर वर्क्स। अभी भी INDIA में बहुत सारी चीज़ें एस्टेब्लिश नहीं हुआ है, अभी भी उस टाइप का MRO INDIA में एस्टेब्लिश नहीं हुआ है कि वो जो नया टेक्नोलॉजी का एयरक्राफ्ट है उनकी जो एयर ओवरऑलिंग हो, रिपेयरिंग हो, उनका जो मेंटेनेंस करना हो उसके लिए एयरक्राफ्ट को क्या करना पड़ रहा है, एब्रोड जाना पड़ रहा है। इसमें क्या लॉस हो रहा है कि तुम्हें INDIA का एयरक्राफ्ट है उसको मेंटेनेंस करने के लिए, ओवरऑलिंग करने के लिए वो INDIA से कहाँ जाएगी, मान लो कोई एक आउट ऑफ INDIA की कंट्री में जाएगी। जब INDIA से बाहर कंट्री में जाएगी तो INDIA से बाहर मेंटेनेंस के लिए सिर्फ जब जाती है तो उसका कॉस्ट पड़ता है। जब मेंटेनेंस होता है वहाँ पे, वो मेंटेनेंस का कॉस्ट अलग, जब वहाँ से फिर INDIA रिटर्न होकर आती है तो वहाँ से रिटर्न आने का कॉस्ट अलग। तो मतलब यहाँ पे जाने आने का कॉस्ट पर बाहर मेंटेनेंस होने हो रहा है मतलब ज़्यादा कॉस्ट लगेगा। तो ये जो कॉस्ट है इसको रिड्यूस करने के लिए जो हमारा finance minister ने जो रिपोर्ट दिया है उसमें बोला गया है कि हमारे पास जो मैन पावर रिक्वायर्ड है ऑलरेडी, जो मैन पावर रिक्वायर्ड है, सब स्किल्स रिक्वायर्ड है, जो भी टेक्नोलॉजी रिक्वायर्ड है, हम क्या कर सकते हैं, ऑलरेडी अवेलेबल हो रहा है हमारी कंट्री में, है भी, मैन पावर की कोई कमी नहीं है, स्किल्स की कोई कमी नहीं है। हम क्या कर सकते हैं, INDIA में एम आर ओस को जो बढ़ावा दे सकता है, INDIA में एम आर ओस बनाने का, मेंटेनेंस रिपेयर ओवरऑल हब बनाने का, कंपनी मेंटेनेंस कंपनीज खोलने के लिए क्या कर सकते हैं, प्रोत्साहन कर सकते हैं। कैसे प्रोत्साहन कर सकते हैं कि एम आर ओस बनाने के लिए जो भी टैक्स रिज्म है, जो भी टैक्स वगैरह लगता है उसमें थोड़ा कमी कर देंगे, उसमें क्या कर सकेंगे, कुछ छूट दे देंगे ताकि हमारे INDIA में क्या बन सके, MRO इकोसिस्टम बन सके, ताकि हमारे aircrafts out of India abroad ना जाएं ओवरऑलिंग के लिए, स्पेयर पार्ट्स के लिए, एयरक्राफ्ट की कोई भी किसी भी तरह का मेंटेनेंस के लिए, ताकि एयरक्राफ्ट्स क्या हो पाए, सही तरीके से मेंटेन हो पाए और INDIA में ही वो पैसा इन्वेस्ट हो जाए, ताकि इससे भी हम क्या कर सके, एक बहुत बड़ा बेनिफिट मिल सके INDIA को। क्या बना के INDIA में AIRCRAFT hub बना के, मेन चीज़ क्या बोला है कि टैक्स रिज्मी, हमारे टैक्स में क्या है थोड़ा छूट दिया जाएगा, इसके बारे में बोला गया है। और ये एक बहुत बड़ा बिजनेस है MRO hub.
If India become MRO hub, अगर INDIA MRO hub बनता it benefit both civil and defence aircraft. देखो अभी क्या हो रहा है कि हमारा जितना भी सिविल एयरक्राफ्ट है उनकी मेंटेनेंस अलग से हो रहे हैं। जो हमारा DGCA से अप्रूव होते हैं जो मेंटेनेंस ऑर्गेनाइजेशन, वो सिविल एयरक्राफ्ट्स की मेंटेनेंस करते हैं। जो हमारा defence है उनकी मेंटेनेंस अलग से होती है। तो यहाँ पे कन्वर्स करके बात, कन्वर्स करने का बात किया गया है कि जो हमारा civil aviation का एयरक्राफ्ट है उनके लिए जो मेंटेनेंस हम यूज़ कर रहे हैं मेंटेनेंस कंपनीज को, वही मेंटेनेंस कंपनी को हम किसके साथ मिला है, जो defence की एयरक्राफ्ट है दो, उनकी भी मेंटेनेंस और सिविल एयरक्राफ्ट के मेंटेनेंस दोनों को एक ही टाइम पे एक ही ऑर्गेनाइजेशन से जैसे हो पाएगा, उसके लिए हम MRO डेवलप करें, ये बात की गई है। अगर INDIA में सही तरीके के MRO hub डेवलप हो जाएगी तो इंडियन एयरक्राफ्ट आउट ऑफ नहीं जाएंगे, एब्रॉड नहीं जाएंगे, और सिविल और, और defence एयरक्राफ्ट को क्या क्या है मिला के मेंटेनेंस किया जाएगा। इससे मेंटेनेंस कॉस्ट जो पड़ रहा था एयरलाइन को, एयरलाइंस को जो एयरक्राफ्ट की मेंटेनेंस कॉस्ट में जो इंक्रीमेंट हो रहा था उस वो मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो जाएगा। अगेन, अगेन क्या हो पाएगा कि हमारा जो एयरलाइन का जो फ्लाइंग कॉस्ट है उसमें भी कम हो जाएगा, ताकि पैसेंजर को क्या पड़े, जो फ्लाइंग का कॉस्ट है उसको, ट्रैवल का कॉस्ट है उसमें कम हो जाए। ठीक है, तो ये भी एक हमारा ट्रैवल कॉस्ट कम करने में हेल्प करेगा अगर हमारी INDIA में एक बेहतर तरीके की MRO hub बनाते थे, ते हो तो, बना, बनाते तो, बनाते हैं तो ठीक है। दूसरा ये हेल्प करेगा बोथ सिविल और defence एयरक्राफ्ट दोनों को। इसके अलावा बहुत सारा हमारी abroad out of India different different country का इंजन मैन्युफैक्चरर वगैरह, एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरर वगैरह INDIA में इन्वेस्टमेंट करने के लिए ऑलरेडी इच्छा करते हैं, तो उनको भी जब INDIA में अलाउ किया जाएगा तो वो भी एयरक्राफ्ट का जो बहुत बड़ा इन्वेस्टमेंट है मेंटेनेंस मैन्युफैक्चरिंग के ऊपर, जब उसके लिए हम डिपेंड कर रहे थे आउट ऑफ INDIA में, तो वो भी क्या हो जाएगा INDIA में, INDIA के अंडर INDIA को बेनिफिट दे पाएगा। तो इतने चीज़ें थी हमारा INDIA में क्या है कि हम civil aviation में क्या-क्या REFORMS ला पाए। आ, यहाँ पे कुछ शॉर्ट में बताया गया है कि tax regime for MRO ecosystem has be rationalise, मतलब हमारे टैक्स सिस्टम में कुछ छूट देंगे तो हमारा INDIA में MRO इकोसिस्टम बन पाएगा, जिससे हमारा ट्रैवलिंग में भी कॉस्ट कम पड़ सक पड़ेगा। दूसरा, aircraft component repairs and airframe maintenance to increase from 800 crores to 2000 crores in 3 years. हम अगर INDIA को MRO hub बनाएंगे, MRO इकोसिस्टम लाएंगे INDIA में, तो अभी जो 800 करोड़ है ये जो हमारा जो हमारे को मिलता है फ़ायदा, वो हमारे 3 साल में कितना हो जाएगा, 2000 करोड़ को इंक्रीमेंट हो सकता है।
मेंटेनेंस की वजह से जो हो रहा है। इसके अलावा major engine manufacturers in the world would set off engine repair facilities in the India in the coming year. मैं बोला था कि हमारा बहुत सारे मैन्युफैक्चरर है, वो चाहते हैं कि INDIA में इंजन मैन्युफैक्चरिंग रिपेयरिंग का हब खोले। इससे भी हमारा एयरक्राफ्ट्स को आउट ऑफ INDIA नहीं जाना पड़ेगा और INDIA के अंदर ही हमारा क्या करना पड़ेगा, मेंटेनेंस करना पड़ेगा, जिसका इफेक्ट क्या होगा कि एयरलाइंस को कॉस्ट कम पड़ेगा, मेंटेनेंस कॉस्ट, जिससे हमारा एयर ट्रैवल का कॉस्ट कम हो जाएगा। Maintenance cost for all airlines will come down. इस तरीके से सीधी सी बात में कहा जाए कि हमारा जो मेंटेनेंस कॉस्ट कम हो जाएगा एयरलाइंस के लिए, एयर INDIA में MRO hub बनने से, तो हमारा एयरलाइन का जो फेयर है, ट्रैवल कॉस्ट है, उसमें भी कम हो सकता है। इस।